इस वीडियो में शोल्डर डिस्टोशिया के बारे में जानकारी दी गई है यह एक गंभीर समस्या है जिसमें डिलेवरी के दौरान बच्चे का सेर बाहर आ जाता है किन्तु उसका कंधा फस जाता है बाहर नहीं आ पाता जिसके कारण बच्चे के गर्दन से हाथ में जाने वाली नसों में दबाव का खत्रा रहता है एवं इन नसों में दबाव आने के कारण बच्चे को स्थाई अत्वा अस्थाई रूप से हाथ में लकवे की शिकायत आ सकती है